हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले चार से पांच इंपॉर्टेंट स्टॉक्स को, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले एकदम कमाल की खबर के साथ। सो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है, फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस, ऐसे बिजनेसेस जो कि भविष्य में तेज़ी से ग्रो करेंगे, ऐसे बिजनेसेस की ओर हमारा फोकस रहता ही है। एंड Semiconductor भी अगर देखा गया तो उसी में से ही एक वन ऑफ द बिजनेस देखने को मिल जाता है। अभी Semiconductor कोई नई बात नहीं है, इसके पहले भी चलता था, बट अभी धीमे धीमे करके टेक्नोलॉजी इतनी इवॉल्व हो चुकी है कि हर एक चीज़ में Semiconductor का रिक्वायरमेंट, चिप का रिक्वायरमेंट रहता ही रहता है। इलेक्ट्रिक व्हीकल का भी काम बिना Semiconductor के चलेगा नहीं, ठीक है। सेल फोन की अगर हम लोग बात करें, Semiconductor के बिना चलेगा नहीं। एंड इनकी डिमांड, इनका प्रोडक्शन लगातार बढ़ते जा रहा है। सो इसी चीज़ के चलते आप लोगों ने देखा भी होगा, जो विदेशी कंपनियां भी हम लोग को देखने को मिल जाती है Semiconductor में अच्छा बिजनेस करती है, उनके भी शेयर्स रॉकेट की तरह बढ़ते हुए देखने को मिल जाते हैं। सो हमारे भारत देश की बात करें तो Semiconductor से रिलेटेड ऐसे मतलब एकदम पावरफुल कंपनी अभी तक तो कोई देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही थी, ठीक है। वेदांता की बात हो रही थी, वो तो फॉक्सकॉन के साथ डील करेंगे, वेदांता रिसोर्सेज की बात हो रही थी, बट बाद में सब कुछ वो कैंसिल ही हो गया। बट फाइनली चलिए Semiconductor से रिलेटेड एक बड़ा नाम सामने आते हुए देखने को मिल रहा है, एंड वो है दोस्तों L and T. Yes, Larsen and Toubro की बात करें दोस्तों तो आज के दिन कंपनी ने क्वार्टर टू के नंबर्स तो पेश किया, एंड उसी के साथ साथ सिर्फ नंबर पेश नहीं किए, बहुत सारे बड़े अनाउंसमेंट भी उन्होंने यहाँ पे इसी के साथ साथ बाजार के सामने रखे हुए। तो एल एंड टी की बात करें तो उनतीस सौ पे स्टॉक देखने को मिल रहा है। है तो एक blue chip company, large cap stock, तो पाँच साल में डबल के हिसाब से परफॉर्मेंस रहना चाहिए। तो आप देख सकते हैं पाँच साल में एक सौ पंद्रह परसेंट की रिटर्न, मतलब चलिए जो इनके लॉन्ग टर्म शेयर होल्डर्स है उनका तो मतलब हम कह सकते हैं जो एक एवरेज एक्सपेक्टेशन रहता है एल एंड टी उसको फुलफिल यहाँ पे कर रहा है। नंबर्स की अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो कंपनी का रेवेन्यू है उसमें उन्नीस परसेंट का इजाफा देखने को मिला है। सो कंसोलिडेटेड नंबर की बात करें 51,000 करोड़ तक जाते हुए देखने को मिला। एंड प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो 45% की जंप है, लगभग लगभग हम कह सकते हैं 3200 करोड़ का प्रॉफिट एल एंड टी ने क्वार्टर टू में दर्ज यहाँ पे किया है। सो बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस हम लोग को एल एंड टी की ओर से होते हुए देखने को मिला है। ऑर्डर बुक की भी अगर हम लोग बात करें तो 72% year on year basis jump order book में भी हम लोग को होती हुई देखने को मिल चुकी है। सो जितनी स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक उतना ही आने वाले भविष्य के भी अच्छे नंबर्स, ये बेसिक समीकरण हम लोग को देखने को मिल जाता है। देन अगर हम लोग बात करें एल एंड टी तो आपको पता ही है डेली बेसिस के ऊपर बड़े-बड़े ऑर्डर्स तो जीतता ही रहता है, बट येस यहाँ पे एल एंड टी ने ultra mega contract hydrocarbon business से रिलेटेड यहाँ पे जीत लिया है। सो ये किससे रिलेटेड बात यहाँ पे हो रही है तो आपको पता ही है, मिडल ईस्ट में एक बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ पे इनको मिलने वाला था एंड वो फाइनली इनको यहाँ पे मिल चुका है, जिसकी वर्थ है पंद्रह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा। यस, फिफ्टीन थाउजेंड करोड़।
आप अंदाज़ा लगा के देखिए, इतना तो एक कंपनी का साइज़ भी नहीं होता, इतना इनका ऑर्डर है। सो इतनी कमाल की कंपनी, ऑब्वियसली अभी इतनी बड़ी कंपनी है तो बड़ी कंपनी मतलब जो रिटर्न्स मिलेंगे वो धीमे धीमे करके हम लोग को मिलते हुए देखने को आप मिल जाते हैं। थोड़ी ना कोई micro cap nano cap company है कि एकदम रॉकेट की तरह रिटर्न्स यहाँ पे बन जाए करके, ठीक है। बट कमाल की खबर हम लोग को देखने को मिल रही है, मतलब कंपनी के जो नंबर्स है वो तो तोड़ फोड़ नंबर्स है, मतलब एकदम ही कमाल कर दिया। एंड उस नंबर के साथ साथ ऐसी कमाल की खबर भी एल एन टी ने सामने रख दी कि 15000 करोड़ का मिडल ईस्ट में भी उनको ऑर्डर यहाँ पे मिल चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो Semiconductor से रिलेटेड भी आप देख सकते हैं एल एन टी ने अनाउंसमेंट कर दिया। फोर रे मतलब धावा बोल रहे, एंट्री कर रहे हैं Semiconductor चिप डिज़ाइन बिजनेस में, एंड इसके लिए वो 830 करोड़ यहाँ पे क्या करने वाले हैं, यूनिट सेट करने के लिए इन्वेस्ट यहाँ पे करने वाले। अभी आप सोचोगे सिर्फ 830 करोड़ में कैसे हो रहा है, बाकी कंपनी के लिए तो बाप रे बाप कितना करोड़ों का और इन्वेस्टमेंट मांग रहे हैं। तो जैसे कि आपने यहाँ पे पढ़ा कि Semiconductor का जो चिप डिज़ाइन है उससे रिलेटेड वो बात कर रहे हैं, तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए जो कि कंपनी के जो सीएफओ है मिस्टर शंकर रमन, तो उन्होंने भी यही बात कहा है कि फिलहाल तो वो फोकस कर रहे हैं only on chip design, not on manufacturing, ठीक है। सो मैन्युफैक्चरिंग में होते तो और भी ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे मिलता, बट कोई बात नहीं, वो डिज़ाइन की ओर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एंड बहुत सारी कंपनियाँ Semiconductor के डिज़ाइन में भी हम लोग को आती हुई देखने को मिल रही है। तो एल एन टी है ही इतनी बड़ी कंपनी, शानदार कंपनी, धमाकेदार कंपनी, अच्छी कंपनी, ब्लू चिप कंपनी है। तो जैसे मैंने कहा कि 5 साल में डबल के हिसाब से इसको देखा जाता है, एंड 5 साल में डबल मतलब ये कोई इंस्टॉलमेंट में डबल नहीं करेगा कि अगर आप यहाँ पे बोलोगे कि इस साल में मुझे 10-15 दे दे, नेक्स्ट 10-15, 10-15 नहीं, तीन साढ़े तीन साल ये स्टॉक चल ही नहीं रहा था, तभी ये बहुत ही ख़राब लग रहा था हर किसी को, एंड देन सडनली तेज़ी आ गई। ये हमेशा ऐसा ही होता है ब्लू चिप कंपनीज में, एक टाइम के बाद वो अंडर वैल्यूड हो जाते, बड़े प्लेयर की एंट्री होती है and then stocks become rocket. तो ये चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाती है। तो बहुत ही कमाल की अच्छी खबर एल एन टी ने, मतलब कोई नाम रखने के लिए, मतलब बोलते हैं ना कि कोई तो एक माइनस पॉइंट आपको बता दूँ, तो ऐसी कोई चीज़ें देखने को ही नहीं मिल रही। बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस एल एन टी की ओर से देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ज़रूर कल के दिन ये रडार के ऊपर रहेगा, Nifty 50 वाली कंपनी है, ठीक है। तो बाजार में इतना वेटेज नहीं, बट स्टिल एक अच्छा इंपैक्ट ये बाकी इंफ्रा स्टॉक्स के ऊपर भी छोड़ ज़रूर सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, एक टेक से जुड़ी हुई कंपनी है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ये भी अगर देखा गया ज़्यादा पॉपुलर इसलिए हुआ क्योंकि लगातार तेज़ी, 5 दिन तेज़ी, 6 महीने की बात करें तो 138 डबल कर दिया, साल भर की बात करें तो 244। तो आपको पता ही है जैसे ही तेज़ी आ जाती है तो फेवरेट टॉपिक रहता है, बहुत सारे लोग एंट्री कर ही लेते हैं। एंड खास करके लोगों की जो एंट्री होती है वो यहाँ यहाँ पे एंट्री नहीं होती है, वो एग्जैक्टली टॉप लेवल पे रहेगी। एंड उसके बाद आपको पता ही है कि स्टॉक टॉप लेवल पे जाने के बाद यहाँ पे जैसे गिर जाता है, मतलब 12% गिर जाता है, तो मतलब बोलते हैं ना नर्वसनेस का पीरियड स्टार्ट हो जाता है। तो तेज़ी देखकर खरीदोगे तो फिर टिकना तो मुश्किल हो जाएगा। एनीवेज, सो आज इस टेक से जुड़ी हुई कंपनी जो थी उसके Q2 के नंबर देखने को मिले, तो कैसे रहे इस कंपनी के नंबर? तो इंप्रेसिव नंबर रहे, कोई ऐसी बात नहीं कि खराब नंबर है, वाहियात नंबर है, ऐसा कुछ भी नहीं है, डिसेंट ही हम लोग को नंबर्स देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो देख लेते हैं कल के दिन बाजार का रिएक्शन इन कंपनीज के प्रति क्या रहता है। एंड देखा गया तो एक मिड साइज की कंपनी है, तो रिएक्शन हम लोग को मतलब ज़्यादा वॉलेटाइल के हिसाब से भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे पीपी ParadeepPhosphates की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है कि छोटी साइज़ की कंपनी, स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है। पैसे देखकर कभी जाना नहीं होता कि भाई 50 का है 60 का है इसलिए चलो जाते हैं करके। हम लोगों ने इसके पहले भी इसको कवर किया था, तभी ये 50-60 पे ही था, आज भी 50-60 पे ही है। मतलब आप देख सकते हो साल भर यहाँ पे हो चुका है बिल्कुल, मतलब रिटर्न्स कितने हैं ना के बराबर, जीरो के आसपास, जहाँ से चल रहा है वहीं पे चल, मतलब वापस घूम के यहाँ पे आ रहा है। तो शेयर मार्केट में अगर आप लंबी अवधि की पारी का विचार कर रहे हैं तो ये तो हर किसी के साथ होना ही होना है, ठीक है। जैसे मैंने कहा ना कि हर, हर डेली बेसिस के ऊपर, महीने के ऊपर आपको इंस्टॉलमेंट में पैसा बनेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। पैसा बहुत टाइम तक नहीं बनता है एंड जब बनना होता है तो ऐसा बनता है कि आप सोच भी नहीं सकते। रेलवे स्टॉक्स, डिफेंस स्टॉक्स, ये इसका सबसे बेस्ट लिविंग एग्जाम्पल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो पीपी की अगर हम लोग बात करें, ये स्टॉक पॉपुलर क्यों हुआ था? क्योंकि है तो छोटी कंपनी, 5000 का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है, बट इसमें बहुत सारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, एफआईएस भी थोड़ा बहुत देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब छोटे कंपनी में जब इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं एंड खास करके तभी ये इसीलिए पॉपुलर हुआ था क्योंकि S B I multi cap fund ने भी इसमें ज़बरदस्त पैसा यहाँ पे लगाया था, 6-7% के आसपास। और भी बहुत सारी कंपनीज, एल आई सी की बात करें, निप्पॉन की बात करें, ठीक है, मीरे असेट फ्लेक्सी कैप फंड की बात करें, तो बड़े-बड़े इन्होंने पैसे यहाँ पे लगाया था, ठीक है। तो इन्होंने पैसा लगाया इसलिए हम भी लगा दे, ये कोई सेंस की बात बनती नहीं, क्योंकि ऐसा तो कभी नहीं होता है कि हर किसी का रिकॉर्ड 100 आउट ऑफ 100 सही है करके, ठीक है, कोई सही भी जाता है गलत भी जाता है। एनीवेज, तो कंपनी के नंबर सामने आए हैं, तो कैसे रहे कंपनी के नंबर? तो एक्चुअल में अगर आप नंबर्स देखोगे, मुझे ऐसा लगता नहीं है कि जिन्होंने लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करने का विचार किया होगा वो डिसअपॉइंट होंगे। हाँ, सिर्फ यहाँ पे एक माइनस पॉइंट कौन सा है, जो शॉर्ट टर्म का दाव खेला जाता है वहाँ पे अगर देखा गया तो एक्सपेक्टेशन जो था ऑलमोस्ट 95-96 सीआर का था, वहाँ पे हम लोगों को एक्चुअल नंबर 90 करोड़ के देखने को यहाँ पे मिले हैं। तो इससे कोई कंपनी तबाह नहीं होती है, वो शॉर्ट टर्म का खेल चलता रहता है। लॉन्ग टर्म वाले पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि उनको बुरा लगना नहीं चाहिए, क्योंकि कंपनी तो पिछले साल लॉस में थी, जहाँ से ये कंपनी अभी प्रॉफिट में आती हुई देखने को मिली है, ठीक है। तो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं एक डिसेंट ही नंबर कंपनी ने दिखाया है, रिएक्शन कल के दिन बाजार का पता चल जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों aarti Surf. यस, aarti सर्फ एकदम रिस्की टाइप की कंपनी, नैनो कैप टाइप की कंपनी, 500 करोड़ से भी कम का मार्केट कैप। ये चीज़ ये दर्शाती है जब ये गिरेगा तो रॉकेट की तरह गिरेगा, जो ऑलरेडी हम देख चुके हैं ऊपर से। फिलहाल कंपनी 60% डाउन है, जब भागा था 300-400% भागा था। तो ये चीज़ें दर्शाते हैं जो छोटी कंपनी होती है उसमें उतनी वॉलेटिलिटी रहती है। सो aarti सर्फ की अगर हम लोग बात करें कैसे रहे नंबर, तो मिक्स टाइप का परफॉर्मेंस देखने को मिला है। सो मिक्स टाइप का परफॉर्मेंस मतलब क्या, तो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला है, बट कंपनी ने खर्चों के ऊपर कंट्रोल किया है, तो इसलिए कंपनी का एनपीबीटी बिना किसी एडजस्टमेंट वाला प्रॉफिट वो अच्छा देखने को मिल रहा है। बट बाद में एडजस्टमेंट स्टार्ट हो जाते हैं, टैक्सेस सामने आ जाते हैं, फिर उसके बाद जो पोस्ट टैक्स प्रॉफिट नजर आ रहा है वो वापस हम लोग को डाउन नजर आ रहा है। तो मिक्स काइंड ऑफ रिएक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट फिर भी हम कह सकते हैं छोटी कंपनी ने जैसे नंबर दिखाने चाहिए, ठीक है, एटलीस्ट प्रॉफिटेबिलिटी एनपीबीटी अच्छा देखने को मिल रहा है, वो एक अच्छी बात हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट फिर भी बाजार का रिएक्शन इन स्टॉक्स के प्रति थोड़ा एक्सट्रीम ज़्यादा यहाँ पे रहता है, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम्स भी कम रहते हैं। एंड जब बड़ा कोई प्लेयर अगर उसको नंबर अच्छे लगे तो वो स्टॉक को सर्किट में भी लेकर जा सकता है, एंड किसी को ख़राब लगे एंड अगर वो एग्जिट करे तो वो लोअर सर्किट में भी लेके जा सकता है। तो इस प्रकार की छोटी कंपनियाँ देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे मदरसन सुमी वायरिंग से रिलेटेड अलग अलग ये कंपनियां होती हुई देखने को मिली। पहले मदरसन सुमी नाम का स्टॉक यहाँ पे हुआ करता था, फिर इंटरनेशनल एक अलग बन गया एंड मदरसन सुमी वायरिंग अलग बन गया। तो ये कंपनी के नंबर बिल्कुल बाजार क्लोज होते हुए हम लोग को देखने को मिले हैं। काफ़ी इंप्रेसिव नंबर रहे, अच्छे नंबर देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं कि खराब नंबर है करके, ठीक है। बट जैसे मैंने कहा ड्यूरिंग द मार्केट ही हम लोग को नंबर देखने को मिले, बट ज़्यादा टाइम नहीं था रिएक्शन देखने के लिए। तो फुल फ्लेजेड रिएक्शन के लिए अगर कल का दिन ही हम लोग इसको चेक करेंगे तो थोड़ा सा क्लियर पिक्चर हम लोग को देखने को मिल जाएगा। सो प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो आप वो देख सकते हैं डेढ़ सौ करोड़ के आसपास प्रॉफिट इन्होंने यहाँ पे दर्ज किया है। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे दोस्तों तो जो थोड़ा ज़्यादा रडार के ऊपर था, क्योंकि मैनेजमेंट में एक बहुत बड़ा बदलाव हम लोग को देखने को मिला एंड उसके चलते स्टॉक यहाँ पे क्रैश हुआ था। यस, आप सभी लोगों को याद आया होगा मैं कौन से स्टॉक की बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल लिमिटेड। कमाल की कंपनी है, अच्छी कंपनी है, मिड साइज की कंपनी है, डिसेंट कंपनी है, बट येस मैनेजमेंट में बड़ा बदलाव हुआ और उस झटके के बाद अभी तक ये कंपनी हम लोग को संभलती हुई देखने को यहाँ पे नहीं मिली है। बट इस वक्त के Q2 के नंबर्स की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, पर्सनली मैंने नंबर स्टडी किए, बिल्कुल भी इंप्रेसिव नंबर देखने को नहीं मिल रहे हैं। हाँ, इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी खराब हो गई करके, जैसे मैंने कहा कि एक अच्छा प्लेयर है, एक अच्छा डिसेंट परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाता है, एवरेज आप बोल सकते हो क्रिकेट के हिसाब से तीस चालीस स्कोर करता है, वैसा ही प्लेयर है। बट येस फिलहाल ये जो नंबर है हम कह सकते हैं सीधा गोल्डन डक के ऊपर ही आउट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब हम कह सकते हैं कंपनी का क्वार्टरली ईयरली परफॉर्मेंस थोड़ा वीक ही नज़र यहाँ पे आ रहा है और थोड़ा जो उम्मीद भी कर रहे थे उससे भी नीचे ही परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है एंड ऊपर से ऐसा मैनेजमेंट का छोड़कर चला जाना ये भी एक इनके लिए नेगेटिव पॉइंट देखने को मिल रहा है। तो कल क्या इसमें गिरावट होगी, तो बाजार का रिएक्शन कल कैसा रहेगा ये देखना एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे रहने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे मैंने कवर कर लिए। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।